हालो स्टूदेंट, वेलकम बैक टू मैंटीजटर 247, आई अनीता शर्मा यो हिस्टिविंटोर, स्टूदेंट आज की इस वीडियो में बात करने वाले हमारे हिस्ट्री का चैप्टर 3 जिसका नाम है किन्शिप, कास्ट एंड ग्लास, उसमें जो लास्ट टॉपिक है कौन सा इस टॉपिक पर हम लोग डिसकस करने वाले हैं, तो बिना टाइम वेस्ट की चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये टॉपिक, ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे अब ये सोचे कि हिस्टरी को हमारे हिस्टोरियन कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं, ठीक है, कही न कहीं से तो रिसॉर्स जुटाएं होंगे, तो अगर हम इस पूरे चाप्टर की बात करें, तो हमारे हिस्टोरियन को जैसे महाभारत के बारे में पता चला, तो अगर महाभारत कि जाना कि मनुसमती धमशास्त में जो किटेगरीज डिवाइड थी वर्णास में डिवाइड थी वो कैसे कैसे पता चली हमारे historians को तो कही ना कहीं वो चीजे mention होंगी ना तो historian history को reconstruct करने के लिए काफी सारे sources को उनको जुटाना पड़ता है तब जाकर analysis करते हैं और फिर history को reconstruct करते हैं ठीक है तो हम बात करते हैं कि handling the test historian and the mahabharata historian examined the text were written in the Pali अब देखो चाहे वो text कोई भी text है कोई भी written document है चाहे वो किसी भी language में हो ठीक है specially लेकर मैं बात करूं कि इसकी mahabharata और जो हमारे Indian subcontinent में जितनी भी उनको textbook मिली ठीक है तो चाहे वो जिस भी भाषा में लिखी हुई थी कि historian examined whether the text were written in the Prakrit, Pali और Tamil, the language that were probably मतलब कि लोगों की जो local language थी तो उसी में वो चीजे लिखी होंगी जिससे कि जो reader होते थे जो local community के जो reader होते थे वो उस चीज को अच्छे थे समझ पाते हैं इसलिए चाहे किसी भी language में ठीक हो लिखी हो तो हमारी historian ने पहले थे पहले किसी चीज को समझाए जाए जाएगा तो तो हमारी historian ने पहले उनको sources को collect किया ठीक है फिर उसके बाद आपनी language में या जो लोगों की local language थी उसमें उसको convert करके या ट्रांसलेट करके उनको बताया ठीक है ओके अब देखो यहां पर क्या बता है कि संस्कृत का बोल बाला था मतलब पहले जो है टाइम में अगर मैं बहामबात की बात करूं तो लोग जो है वो मतलब स्पेशली किसकी बात करें प्रिस्ट की और एलिट्स की तो जो बड़े-बड़े रिच परसंस होते थे या फिर राजा लोग लगा लीजिए या फिर आप जो पंडे जी वगरा होते थे ब्रामन जिसको फर्स्ट केटिकरी में रखा गया था ठीक है तो वो क्या करते थे ज जदा तर कौन यूज करते थे प्रिस्ट और एलिट स्वे मिली के लोग करते थे बिसाइट THE TRY TO और बाकी जो नॉर्मल जंता होती तो उनकी नॉरमल भालवा भाशा होती थी अब इतनी टिपिकल तो कोई बहुत ही पहुंचा हुआ परसन ही उसको समझ सकता है, पढ़ सकता है, ठीक है, फिर उसको easy language में, चाहे वो संस्कृत ही थी, फिर उसको easy language ट्रांसलेट किया गया, ताकि थोड़ी सी लोगों की समझ भी आ जाए, फिर बाद में तो वो अलग-अल लिखी होगी, इससे लिखी तो है, अब पढ़ने से, रीडर उसको पढ़ेगा, तो एक तरह से author की एक image को वो, जो है, imagine कर पाएगा, कि किस तरह के thoughts इसमें, authors ने अपने डाले हैं, तो उससे उसकी सोच का पता चलता है, कि वो कितना ग्यानी होगा, ठीक है, जो इन चीजों को shape दी है, ठीक है, textbook shape देने का मतलब है, ऐसे नहीं कि उसको आकार दिया है, आकार in the sense की shape यहाँ पर मतलब है, कि उसको समझ करके, जिस way ते उन्होंने reader को समझाने की कोशिश की है, यहाँ पर वो बात बनाई जा, बताई जाती है, as well as intended the audience, very often authors keep to interest of their audience in mind while they composing their work, तो यहाँ पर देखो कोई भी writer होता है, कोई भी लेखाक होता है, तो वो अपनी book लिख रहा है, तो उसके पहले दिमाग में क्या, वो सोच आएगी, कि यार मैं कुछ ऐसी चीज लिखू, जिससे की reader जादा जादा इसको अपनी life से connect कर पाए, तब ही तो वो चीज, जब ही society में जाद उसकी demand बढ़ेगी, लोग उसको जादा पसंद करेंगे, तो हमेशा जब भी author कुछ लिखता है, तो सबसे पहले वो audience की demand को समझता है, कि audience किस तरह इसकी demand करती है, यह movies वगरा बनती है, यह भी तो इसी base पर बनती है, कि audience की आज की demand क्या है, जैसे आज कल मैं बात करूँ कि historical movies जो है, वो लोग उसमें interest लेने लगे हैं, तो क्या कर रहे हैं, कि जो producer-director होते हैं, वो अपना इसी तरफ ही रूख बदल रहे हैं, किसी भी biography मांग वाली है, मतलब किसी की biography पर ही movie बनानी है, तो उस पर अपना कर दिया, तो कहने का मतलब अब धीरे-धीरे, लोगों के interest को समझ करके जो काम किया जा रहा है, तो ये सबसे पहले लेख को अपने दिमाग में रखना होता है, कि किस तरह की demand है audience की, तो तब ही जाकर वो चीजें success होती है, clear है, composing their work, next आता है, significance of the महाभारत, महाभारत की importance क्या है, ठीक है, क्यों हम इसको इतना importance देते हैं, क्यों इत typical Sanskrit में लिखी हुई थी, ठीक है, Sanskrit भाषा में, although their version of their language as well, ठीक है, क्योंकि ये उस time में Sanskrit भाषा ही प्रचलन में थी, इसको Sanskrit में लिखा गया था, ठीक है, however the Sanskrit used in the महाभारता is far simpler than that the Vedas, ठीक है, अब वेदों में जो typical Sanskrit लिखी हुई थी, उससे थोड़ी से simple language में, Sanskrit में ही तो थोड़ी से simple language है, वेदों में तो बहुत ही जादा मुश्किल Sanskrit होती थी, उसको हर कोई नहीं पढ़ सकता था, लेकिन महाभारत में वेदों से थोड़ी से simpler type में उसमें language लिखी गई थी, और दा प्रशस्ति, प्रशस्ति क्या होती है, प्रशस्ति होती है, in the praise of, in the praise of king, ठी यानि कि king की प्रशंशा में कहे गई कोई भी कवीता हो गई, उसके ओपर कुछ भी एक्सवाजट कुछ भी लिखा, लेकिन उसके सारे उसके तारीफ में ही लिखा होता था, उसकी प्रशस्ति प्रशंशा ये थोड़ा सा trick बना कर चलना, ठीक है, प्रशस्ति क्या होता है, in widely understood, तो ये जो प्रशस्ति होते है, लोग इसको बहुत अच्छे से समझ जाते थे, क्यों, क्योंकि इसमें राजा के achievements के बारे में पता था, क्यों, मतब समझ क्यों जाते थे, सबसे बड़ी बाती होती थी, इसमें, इसमें जो language यूज की जाती थी, वो लोगों की local language से यू प्रशस्ति लिखी जाती थी, वो इन भाशाओं में जब लिखते थे, तो लोग इसको ज़्यादा पढ़ करके उस राजा के बारे में जान पाते थे, ठीक है, जैसे परियाग परशस्ति होगी, परियाग परशस्ति को इलाबार परशस्ति भी कहा जाता है, ठीक है, समुद कि इतिहास लिखने वालों के लिए कलम की नहीं होसलों की जरूरत होती है, है ना, तो यह जो इतिहास वर्ड है ना, इसका मतलब यह कि कुछ ना कुछ उसमें सच्चाई होगी, यहां पर देखिए क्या कह रहा है, इतिहास विद इन अर्ली संस्कृत ट्रेडिशन, अब यह ज इतिहास का मतलब कि वो चीजे हुई थी, इसलिए अभी मैंने क्या बता है, इतिहास का मतलब क्या होता है, जो भी घटना घट चुकी है, उसको क्या कहा जाता है, इतिहास, यह ऐसा हो चुका था, इसलिए वो इतिहास बन गया है, ठीक है, इब बात आती है, कि इसमें कौन सी, मतलब महा भारत हो या कोई भी textbook हो तो ये languages में क्या role play करती है जाहिर सी बात है कि language नहीं होगी तो लोगों को समझ में कैसे आएगी चाहे वो language कोई भी हो पाली हो, Sanskrit हो, Tamil हो, X, Y, Z कोई भी हो, प्राकृत हो तो लोगों को जब तक चीजें उनको written में नहीं मिलेगी या जिस भाषा में वो समझना चाते हैं जब तक उनको नहीं समझाए जाएगा तब तक कोई चीज समझ नहीं पाएंगे तो यहाँ पर बताया जाता है the version of Mahabharata Sanskrit देखो इसका version जो है किसका महा भारत का version जो है वो संस्कृत में लिखा गया था यह तो हमें भी पता है ठीक है, although there are versions in the other language हाला कि संस्कृत में लिखी गई थी, लेकिन आज अगर आज की बात करू at present तो यह महा भारत एक ऐसा epic है जो दुनिया की लगभग language में इसको translate किया जा चुका है English हो, Hindi हो, Tamil हो, कन्यर हो, बढ़यालम हो, यह हो, वो हो तकरीबन languages में इसको translate किया जा चुका है और अभी तक भी यह translation जारी ही चल रही है ठीक है, जारी ही है, clear? So historian usually classify the content of the present text under the two broadcasts ठीक है, अब historian usually classify, अब historian क्या करते हैं, usually मतलब इसको दो भागों में बाटते हैं, कैसे, देखो एक तो वो हो गए, यहां पर देखना, कितनी, इन्होंने deep sense दिया इस बात का, कि historian usually classify the content of the present text under the two broadcasts, इसको दो भागों में बाट दिया गया है ठीक है, कौन-कौन से, there are sections that contain the story, ठीक है एक तो वो section बना दिया, जिसमें की story औगरा, ठीक है, कहानिया बगरा डाली गई है, these are designated as the narrative and the section and the section that contain the prescription about the social norms designated the didactic, ठीक है अब क्या होता है, कि didactic का मतलब, इसमें क्या हो गया, कि historian एक तो यह है कि कोई भी चीज है, कि उसको कहानी के माध्यम से, जैसे मान लो कोई, आपको जो है, वो motivate करना चाहता है, ठीक है, अब motivation के तुरू उन्होंने कहानी बताई, ठीक है, पहले कहानी को आपको सुनाया, moral of the story क्या हुआ, वो last time बताते हैं, कि इस कहानी से हमें यह सिक्षा मिलती है, तो story जो है, वो reader को एक तरह से connect करने में बहुत ज़़ा अपना important role प्ले करती है, ठीक है, दूसरा क्या आगया, दूसरा होता है कि as a tease, अब वो भी जो भी घटना घटी, उसको क्या करते हैं, जिसने आपना आखो देखा, उसका हाल देखा, मतलब आखो देखा हाल जिसको बोलते है ना कि उसके सामने वो घटना घट चुकी है फिर उसको क्या करता है वो खुज से लिखता है नरेट करता है फिर दूसरा कोई लिखता है तो इस तरीके से उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है समझाने के कई तरीके होता है ना मझे तो इसमें दो पार्ट में डिवाइड किया गया है एक तो वो कि जो चीज एक्चुल हो चुकी है एक वो जो स्टोरीज के माध्यम से उसको बताया गया है है, ठीक है, detective means किया होता है, detective means होता है कि instructions, मतलब कि आपको ये चीज ऐसे लिखनी है, इसके बाद ऐसे लिखनी है, तो एक तरह की instructions जो होती है, तो उसको क्या बोला जाता है, detective, clear है, next कहता है कि authors and the date, अब question ये पैदा होता है, कि यार महा भारत किस ने लिखी, है न, बहुत सारे बच्चों को पता है कि महा भारत महर्शी वेद व्यास ने लिखी, लेकिन कहीं कहीं पर हिस्टोरियन्स का ये भी मानना है, या कहीं कहीं पर हम ये भी सुनते हैं, या हमने लिखा हुआ देखा है कि महा भारत को गनेश जी ने लिखा था ठीक है गनेज जी सबस्टाइबर मतलब गनेज जी क्या थे स्क्राइबर थे लिखने वाले को क्या कहते हैं स्क्राइबर बोलते हैं ठीक है लिखने वाले तो गनेज जी थे लेकिन महर्शी वेद व्यास ने उनको नरेट किया था मतलब कि तुम्हें उनको तो अब हम क्या करेंगे यहां पर देखते हैं यहां पर क्या लिखा है यह जो महाभारत की स्टोरी है यह महा बारत है composed by a chariator bar known as the suta, मतलब indirectly किसको बोला गया, श्रिकिष्ण को बोला, क्योंकि वो अर्जुन के सार थी थे, सारी घटना को, सारे युद्ध को उन्होंने अपने आखों से देखा था, तो हो सकता है कि initially, क्योंकि उस टाय में कोई था नी, सारी चीज़े उन्होंने अपने आखों से देखी थी, तो हो सकता है उन्होंने लिखी हो, तो यह जो chariator bar आप देख रहे हो ना, chariator कौन होता है, रथकार होता है ना, chariator bars known as उसको क्या कहते हैं, उसको सुताज कहते हैं, who generally accompanied the शत्रिये वरियर, था, मतलब यह कि योद्धा था, शायद हो सकता है, उसने यह महाभारत लिखी हो, clear, किस को बोला गया इंडिरेकली, श्री किश्न को, ठीक है, next आता है, next इसमें क्या बोलता आते हैं, कि then the emergence of the chiefs, such as the kuru and panchaz, brahmanaz took over the story, and begin the committed it to writing, अब क्या हुआ, कि then with the emergence of the chiefs, जैसे जैसे राजा, नहीं ने, राजाओं का emergence होने लगा, नहीं ने राजा बनने लगे, such as the kuru and the panchal, यह क्या थे, हमने पढ़ा था, महाजनपद में, kuru भी था, panchal भी था, तो इस तरीके से यह, बन्च बनने लगे, मतब इनकी जो dynastic rules था, वो चलने लगा था, तो kuru and panchal and brahmanas, took over the story, and begin to committed it to writing, और फिर उनने क्या कि, अब रामनों इसको लिखना स्टार्ट कर दिया, ठीके, next आता है, कि in the next phase between the, अब यह next phase की बात कौन सी हो रही है, जिसमें क्या किया गया था, मनुस्म्रती को compose किया गया था, याद है ना, मनुस्म्रती को compose किया गया था, the growing importance of the worship of the Lord Vishnu, इस टाइम देखो, मनुस्म्रती जब आ गई थी, और फिर हमने महाभार्त में देखा, कि श्री किर्षन जो है, वो Lord Vishnu के अवतार है, तो यहां तक आते आते, लोग जान गए थे इसी किर्षन जो है, वो किसका का नेशन है, Lord Vishnu का, ठीक है, Lord Vishnu के ही, अवतार के रूप में धर्ती पर आये थे, और वो अर्जुन के सार्थी बने थे, जिन्हों ने यह पूरा महाभारत का युद्ध अपनी आखों से देखा, ठीक है, अब लोगों की जो एक धार्मिक जो सोच थी, वो धिरे-दिरे बढ़ रही थी, ठीक है, और लोग जो है, वो Lord Vishnu को जादा तर वर्शिप कर रहे थे, क्यों? क्योंकि जो गीता का सार दिया था, मेंली जो महाभारत की युद्ध में, तो लोग उससे ज़्यादा अट्रैक्ट हुए, उससे ज़्यादा इनके फॉलोवर्स बनें कि इसके Lord Vishnu के, और इसी से ही उनकी डिवोशन जो है Lord Vishnu के प्रती बनती चले गई, लोड Vishnu led to the identification of the Lord Krishna, one of the important figure in this epic, ये क्या बताएगा है, Lord Krishna जो है इस पूरे epic में, इस पूरे गरंथ में एक important figure मानी गई है, क्यों? क्योंकि एक तो देखो, वो Lord Vishnu का एक तो अवतार थे, ठीक है, दूसरा क्या था, उन्होंने पूरा आखो देखा हाल, महाबरत का, पूरा युद अपनी आखों से देखा था, तीसरा क्या था, उन्होंने सबसे बड़ा चीज़ थी उनकी, वो थी गीता का ग्यान, यानि कि युद रन भूमेंबे, जो उन्होंने अर्जुन को गीता का ग्यान दिया कि वो जब युद्ध करने से मना कर रहे थे तो उन्होंने उनको समझाया कि तुम्हारा काम ये नहीं है कि तुम नहीं कर रहे हो तुमसे भगवान करवारा है ये ठीके ना कि तुम नहीं कर रहे हो तुम अपना करम किये और फिर क्या किया इसमें मनुस्मृति को भी एड कर दिये गया मनुस्मृति क्या थी एक एक हैंड डॉकिमेंट सा जिसमें सोसाइटी के लिए सारे रूल्स रेगलेशन बनाई वह थे तो वह भी इसमें एड कर दी गई कुलियर है चलिए नेक से मुवण करते हैं कि दर सर्च ओरफ और अगॉर्जेंश ठीक है अब बताया जाता है कि महाबारत लाइक डामेजर एपिख हमें पता है कि महाबारत जो है वह एक सारी चीजों के बारे में हमें जानकारी मिलती है जैसे आप मान लेजिए forest dwellers हैं forest में रहने वाले लोग कैसे रहते हैं क्या क्या activities करते हैं तो इसका भी वर्णन हमें महाबारत में मिलता है ठीक है for example battles के बारे में ठीक है forest के बारे में places and the settlements लोग कैसे कैसे houses में बिल्डिंग में रहते थे वो सारी चीज़े इसमें बताई गए इसको describe किया गया है 1951 यहां से वन मा का question आता है 1951 52 में एक archaeologist जिनका नाम था बीबी लाल क्या नाम था उनका बीबी लाल बीबी लाल ने क्या किया अब यहां अब यहां यहां अब देखो आर्केलोजिस का काम क्या होता है कि चीजों खुदाई के दोरान जो भी उनको चीजे बिलते हैं उनका पता लगा करके फिर दुनिया को बताना होता है यही तो काम होता है ना तो यह जो आप देख रहो ना आर्केलोजिस्ट का हिस्टोरियन का तो इसमें इंटरस्स बढ़ता चला जाएगा और इसके ओपर फिर रिसस्स स्टार्ट करते हैं ठीक है तो जितनी जादा बीबी लाल को मिलते हैं, ठीक है, और फिर उनने क्या किया, thus the level were about the architecture of the houses, तो लोग कैसे घरों में रहते थे, फिर उनका पूरा का पूरा पता लगाया गया, और फिर बताया गया कि लोग महाभारत टाइम में इस तरह के घरों में रहते थे, तो बीबी लाल ने इसको execute किया, clear, यह देखे, इस तरीके के जो टूटे-फूटे-खंडर वाले टाइप थे न, इस तरीके के उनको मिले, और इसे पता लगाया कि लोग जो है, वो पहले इस तरह के घरों में रहा करते थे, ठीक है, नेक्स आता है, कि इसको एक dynamic text क्यों कहा जाता है महाभारत को, बचे बहुत-बहुत important है, इसको ध्यान से देखना, इसको dynamic text इसलिए कहा जाता है, क्योंकि यह दुनिया की लगभग languages में, ठीक है, लगभग languages में इसको translate किया जा चुका है, और यह इतना पसंदीदा epic है, पांचो पांडों की पत्नी कैसे कहलाई, दुरियोधन ने क्या क्या किया, लोगों का interest जो है, चाहे वो story के माध्यम से बता रहे हो, चाहे वो किसी भी चीज के through बता रहे हो, लेकिन लोगों का interest बन रहा है, तो लोगों की demand इसकी day by day बढ़ती चली जा रही है, तो जितनी demand बढ़ेगी, उतनी जादे इसकी copies निकलेगी, उतना जादे इसको translate किया जाएगा, तो दुनिया की तकरीबन हर एक language में इसको translate किया जा चुका है, और translation अभी भी जारी है, the Mahabhartha can be considered as a dynamic text, it is being written over a span of a time and growth of the Mahabhartha did not stop with the Sanskrit version, ये खाली Sanskrit version तक ही stop नहीं हो गई थी, ये खाली Sanskrit version तक ही तीमित नहीं रह गई थी, बलकि इसको बहुत सारी languages में translate किया गया, over the century many version of the epic were written in the variety of languages, ठीक है, through an ongoing process of a dialogue, अब इसमें जो खासकर reader को attract करते हैं, वो क्या हो गई, dialogues हो गई, dialogues हो गई, dialogues का मतलब दुरियोधन के क्या dialogues थे, युदिस्टर के, अब इसमें आपने महाबार के ओपर serials भी बन चुके है, महाबारत पूरी एक जो पहले के टाइम में दिखाई भी जा चुकी थी, ना, रामायन महाबारत, ठीक है ना, तो आप बताना जरा कि मभी पापा से पूछना है कि क्या उन्होंने वो जो पहले सबसे पहले वाली जो महाबारत आय करती थी, हमा ठीक है, communities and those who wrote the text, ठीक है, उनके बीच में कैसी-कैसी conversation होती है, किसने क्या बोला, वो सारी चीजे बचे, कहीना कहीं तो लिखी होई मिलेगी ना, अब गीता का सार जब दिया अर्जुन को, तो गीता में क्या-क्या बोला गया था, ठीक है, वो चीजे कहीना कहीं तो written होगी कहीना कहीन तो उसका proof होगा, दुरियोधन ने क्या बोला, युदिस्टर ने क्या बोला, द्रॉपदी ने क्या बोला, कुंती ने क्या बोला, ठीक है, दृतरास्त ने क्या बोला, वो सारे dialogues इसमें लिखी होते हैं, ठीक है, इस से जो है, वो पूरी epic का एक construction होता है, तब ज का 80 out of 80 या 200 out of 200 लेने का तो आज ही जॉइन करें हमारे इस बैच को जिसका नाम है समर्द बैच काफी सारे इंड्रोल्मेंट्स हो चुके हैं ठीक है 80 out of 80 बोर्ड में लाना 200 out of 200 आपके सुटी में लाना तो वो पॉसिबल हो सकता है हमारे इन बैच के तुरू ठीक है तो इसमें आपको क्या-क्या दिया जा रहा है वो मैं अभी बताऊंगी आपको ठीक है इसमें आपको जो है वो बहुत सारी चीजे दी जा रही है डिकॉर्ड वीडियो आपके पास होंगी टीच जो है रेगलर क्लास होती है लाइफ इंट्रक्शन होता है टीचर्स का उस्टूडेंट का तो यहाँ पर हम एक बहुत ही मतलब कहते हैं कि मजे बजे बे जो सीखने वारी चीज होती है वो हम अपनी लाइफ क्लासेस में करते हैं जब आप इस बैच को एन्रोल करोगे इस प कैसे परचेस किया जाए इस पर डिसकाउंट कैसे मिलेगा तो वह मैं अभी बताती हूँ लेकिन इससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब जरूरी कीजिएगा क्योंकि हिमार्टी स्टूडेंट के लिए स्पेशल चैनल है और ये आपका लास तक आपके बोर्ड एक्जाम जो है पना रहेगा और आने वाले टाइम जो स्यूटी के एक्जाम दोगे उसकी भी तैयारी हमारी यही पर होगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए का कॉमेंट सेक्श में लिख कर बताएगे कि आपको वीडियो कैसे लगी या कोई भी डाउट होता है तो आप उ कर सकते है अड़ा 24-7 आपने फॉस्ट ऑप्शन पर क्लिक किया जैसे आप फॉस्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे वैसे आपके सामने आएगा All Courses जैसे आपने All Courses पर किया अगर आप चाहते है कि मुझे अभी CUT की तयारी नहीं करनी है सिर्फ मैं अपने बोड एक्जाम फोकस करूँगा तो तो आपने आपने क्या करना है School K12 वाले पर Option पर यहाँ पर टिक करना है ठीक है तो यहाँ पर क्या करेंगे जैसे Class 12 बोड है यहाँ पर आपने टिक कर दिया यह साइंस का यह Commerce का और यह है Arts का ठीक है और जैसे आप इस पर क्लिक करोगे अपने Arts पर तो पढ़ने से रही ठीक है तो Y489 यह coupon code लगाएंगे Y489 यह coupon code लगाएंगे apply करेंगे और जैसे आप इसको apply करोगे वैसे आपके पास 17% का discount आ जाएगा और यह course सर्फ आपको पढ़ रहा है 2489 का अब इसकी validity देखिए कितने की है 12 month की अब आप खुद सोचो कि आप एक subject क यह कितना मिल रहा है 2489 रूपीज ओनली average लगा कर चलो कितनी कम average है जल्दी से जाओ अपने सपनों को साकार करो कि हमारा सपना है board exam में बहुत अच्छा score करने का तो आप यह कर सकते हैं इसके अलावा चाहते हो कि नहीं मैंना मुझे तो board exam के साथ में मुझे CUT की भी तयारी करनी है ताकि मैं एक ही जगे पर दोनों चीजे मुझे मिल जाए तो आप जा सकते हमारे किस पर CUT वले batch पर all courses पर click किया फिर under great entrance exam पर click किया CUT पर click किया यह आपका arts का course है ठीक है आपने arts पर click किया और फिर आपको समर्थ batch यह मिल जाएगा आपको complete जिसमें आपको domain subject के साथ साथ में आपको GT English भी पढ़ाई जारी है और इस बार आपका April में एक्जाम खतम होगा और May में आपका CUT के एक्जाम स्टार्ट हो जाएंगे तो इसमें तयारी करने का भरपास इतना time नहीं रहेगा preparation करने का कि हम एक अच्छी तयारी लेका जा सके इसलिए अभी से तुम अपनी start कर दो तयारी preparation जिसके विहाँ पर अच्छी revision लेकर जाओगे रो एक अच्छा score आप पास रखोगे इसको क्या करना है बाइनाव पर क्लिक करना है जैसे आपने बाइनाव पर क्लिक किया फिर से coupon code लगा देना Y489 ठीक है ये coupon code याद रखना अब देखो ये course कितने का रह गया अभी आपका 8714 का validity कितनी है पूरी 12 month की इसमें आपके CUT plus board exam दोनों की preparation करवाई जा रही है ठीक ह मिलते अपनी next video में till then take care bye